सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 34 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। class 8 की worksheet है, विषय सामाजिक विज्ञान है। 8 दिसंबर 2021 की worksheet है। पार्ट 9 डिस्कस करेंगे राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन 1870 के दशक से 1947 तक। तो महात्मा गांधी का आगमन देखते हैं। दक्षिण अफ्रीका में नस्लभेदी पाबंदियों के खिलाफ अहिंसक आंदोलन का सफलतापूर्वक नेतृत्व कर गांधी जी 1915 में वापस भारत आए। उन्होंने पहले साल पूरे भारत का दौरा किया और इस दौरान वे यहाँ के लोगों, उनकी ज़रूरतों और हालातों को समझने में लगे रहे। उनके शुरुआती प्रयास स्थानीय आंदोलन चंपारण, नील की खेती करने वाले किसानों के लिए 1917 में, खेड़ा किसानों के लिए 1918 और अहमदाबाद मिल मजदूरों के लिए 1918 अट्ठारह में के रूप में सामने आए। जो उनके आंदोलन थे उसके बारे में बताया हुआ है। 1919 से 22 के बीच उन्होंने और भी कई आंदोलनों जैसे रॉलेट सत्याग्रह, खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किया। रॉलेट सत्याग्रह 1919 में अंग्रेजी सरकार ने रॉलेट कानून पास किया, जिसका उद्देश्य अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मूलभूत अधिकारों पर अंकुश लगाना और पुलिस को और ज़्यादा अधिकार देना था। गांधी जी ने लोगों से आह्वान किया कि इस कानून का विरोध करने के लिए 6 अप्रैल 1919 को अहिंसक विरोध के द्वारा अपमान और याचना दिवस के रूप में मनाया जाए और हड़तालें की जाएं। यह ब्रिटिश सरकार के खिलाफ पहला अखिल भारतीय संघर्ष था, हालांकि ये मोटे तौर पर शहरों तक ही सीमित था। सरकार ने इन आंदोलनों को कुचलने के लिए दमनकारी रास्ता अपनाया। 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी के दिन जलियांवाला बाग में एक शांतिपूर्ण सभा के ऊपर बिना किसी चेतावनी के अंग्रेजी जनरल डायर ने गोलियां चलवा दी। कई सारे लोग मारे गए, जिनमें बुजुर्ग और बच्चे भी शामिल थे। इस जनसंहार पर अपनी पीड़ा और गुस्सा जताते हुए रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की पदवी लौटा दी। खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन का आह्वान। प्रथम विश्व युद्ध में तुर्की की हार के बाद अंग्रेज़ों ने तुर्की के सुल्तान, जो पूरे विश्व में मुसलमानों का खलीफा माना जाता था, के ऊपर बहुत सख्त संधि थोप दी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद अंग्रेज़ों से गुस्सा हुए भारतीय मुस्लिम इस संधि से आग बबूला हो गए। खिलाफत आंदोलन के नेताओं मोहम्मद अली और शौकत अली ने अंग्रेज़ों के खिलाफ आंदोलन शुरू किया, जिसका उद्देश्य तुर्की के सुल्तान यानी खलीफा की शक्तियों को फिर से बहाल करना था।
गांधी जी ने उनके आह्वान का समर्थन किया और कांग्रेस से आग्रह किया कि वह पंजाब में हुए अत्याचारों और खिलाफत के मामले में हुए अत्याचार के खिलाफ आवाज़ उठाएं और स्वराज की मांग करें। क्वेश्चन नंबर वन है बच्चों, 1915 में भारत आने के बाद गांधी जी द्वारा किए गए कुछ स्थानीय आंदोलनों को लिखिए। तो इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे। उनके शुरुआती प्रयास स्थानीय आंदोलन चंपारण की खेती करने वाले किसानों के लिए, 1917 में खेड़ा के किसानों के लिए, 18 में अहमदाबाद, 1918 में के रूप में सामने आए। 1919 से 1922 के बीच में उन्होंने और भी कई आंदोलनों जैसे रॉलेट सत्याग्रह, खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किया। क्वेश्चन नंबर टू है बच्चों, रॉलेट कानून का भारतीय नेताओं ने विरोध क्यों किया था? तो इसका आंसर आप लिखेंगे, रॉलेट कानून का भारतीय नेताओं ने विरोध इसलिए किया था क्योंकि इस एक्ट के द्वारा अंग्रेजी सरकार का उद्देश्य अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मूलभूत अधिकारों पर अंकुश लगाना और पुलिस को और ज़्यादा अधिकार देना था। क्वेश्चन नंबर थ्री है, खिलाफत आंदोलन क्या था, इनके नेताओं के नाम लिखिए। तो इसका आंसर आप लिखेंगे यहाँ से, खिलाफत आंदोलन के नेताओं यहाँ से लिखेंगे, मोहम्मद अली और शौकत अली ने अंग्रेज़ों के खिलाफ आंदोलन शुरू किया जिसका उद्देश्य तुर्की के सुल्तान यानी खलीफा की शक्तियों को फिर से बहाल करना था। क्वेश्चन नंबर फोर है, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का आह्वान क्यों किया? तो इसका आंसर आप लिखेंगे, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का आह्वान इसलिए किया क्योंकि गांधी जी को पूरा विश्वास था कि यदि भारतीय लोग अंग्रेज़ों से सहयोग करना बंद कर देंगे तो अंग्रेज़ों के पास भारत को छोड़कर जाने के सिवा कोई और रास्ता नहीं बचेगा और स्वराज्य स्थापित हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, आपके विचार से गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन क्यों किया होगा? इसका आंसर आप लिखेंगे, गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया होगा क्योंकि वह पंजाब में हुए अत्याचारों, ठीक है, कौन से अत्याचारों की बात हो रही है, जलियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत के मामले में हुए अत्याचार के खिलाफ आवाज़ उठाना चाहते थे और स्वराज की मांग करना चाहते थे। आपकी worksheet सॉल्व हो गई स्टूडेंट्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.